फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे Motor में होने वाले Unbalance Current के लिमिट के बारे में। हमारे एक व्यूअर ने कमेंट किया है कि Motor में अक्सर हम लोग Unbalance Current की प्रॉब्लम को फेस करते हैं कि तीनों फेज का करंट बैलेंस नहीं रह पाता और Unbalance Current फ्लो होने के वजह से एडवर्स इफेक्ट भी हमको फेस करना पड़ता है। पर इसमें मेन सवाल तो यह आता है कि कितना परसेंट या कितना वैल्यू ऑफ Unbalance Current एक Motor में अलाउ होता है। अगर हम लोग Motor का तीनों फेज का करंट चेक करें तो हम ये कैसे कंक्लूड करेंगे कि जो Unbalance Current हम देख रहे हैं वो Unbalance Current अलाउड होगा उस Motor के लिए या नहीं होगा, हमें कोई एक्शन लेना चाहिए या जो Unbalance Current हम देख रहे हैं उससे Motor को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, Motor के ऑपरेशन में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, एडवर्स हीटिंग भी हमें फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो कितना परसेंट Unbalance Current अलाउ होता है एक Motor ऑपरेशन के लिए, ये उन्होंने बेसिकली पूछा है। और आज मैं आपको शॉर्ट में टू द पॉइंट बताऊंगा कि कितना वैल्यू अगर Motor Unbalance Current लेती है तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, Motor के ऑपरेशन में कोई भी एडवर्स इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर थियोरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो बुक्स में तो आपको ये मिलेगा कि plus minus five percent unbalance current अगर Motor में फ्लो होता है तो वो एक परमिसिबल लिमिट है। Plus minus five percent unbalance current आपके Motor को कोई हार्म नहीं पहुंचाएगा। पर मैं आपको अगर प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बताऊं तो प्रैक्टिकली इंडस्ट्रीज में अगर प्लस माइनस टेन परसेंट भी अनबैलेंस कंडीशन होती है Motor में तो उसका भी Motor पर कोई एडवर्स इफेक्ट नहीं देखने को मिलता। अब आपके माइंड में सवाल ये आएगा कि ये जो प्लस माइनस टेन परसेंट मैं प्रैक्टिकली बता रहा हूं, ये plus minus ten percent basically है क्या, किस चीज का टेन परसेंट की हम लोग बात कर रहे हैं। तो एक दो एग्जाम्पल लेते हैं, उससे ये चीज आप इजीली समझ पाएंगे। मान लीजिए हमारे पास एक Motor है जिसका जब आप करंट चेक करते हैं तो आर फेज में आपको 10 एम्पियर करंट फ्लो होता हुआ मिलता है। अब मैं आपसे ये कह रहा हूं कि plus minus ten percent of unbalance current allowed होगा इस पर्टिकुलर Motor में, तो plus minus ten percent of ten ampere आप कैलकुलेट कर लीजिए, क्योंकि आर फेज में 10 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है। तो 10 एम्पियर का 10% जब आप कैलकुलेट करेंगे तो वो 1 एम्पियर होगा। इसका मतलब ये है कि 10 एम्पियर से 1 एम्पियर अगर ऊपर नीचे करंट अगर होता है तो उतना अनबैलेंस इस पर्टिकुलर Motor में अलाउड है। यानी कि अगर आर फेज में 10 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, वाई फेज में अगर 9 एम्पियर होता है और बी फेज में अगर 9.5 एम्पियर का करंट फ्लो होता है, तो ये जो Motor में Unbalance Current है ये परमिसिबल है, ये अलाउड है। इसलिए कभी भी आप इंडस्ट्रीज में देखेंगे कि एक फेज में अगर 10 एम्पियर का करंट है, वाई फेज में अगर 9 एम्पियर का करंट है और बी फेज में अगर 9.5 एम्पियर तक का करंट है, तो इसको हम लोग Unbalance Current नहीं कहते, मोटा मोटा इसको बैलेंस कंडीशन ही मानी जाती है। वैसे ही आप प्लस वन एम्पियर भी इसमें इंक्लूड कर सकते हैं, यानी कि अगर आर फेज में 10 एम्पियर का करंट है, वाई फेज में अगर 11 एम्पियर का करंट है और बी फेज में अगर 10.5 से 11 के बीच का करंट अगर फ्लो हो रहा है, तो इसको भी हम लोग बैलेंस कंडीशन ही मानेंगे, क्योंकि plus minus ten percent of unbalance current आपके Motor को कोई हार्म नहीं पहुंचाएगा।
एक और एग्जांपल से दोस्तों समझते हैं। मान लीजिए एक Motor है जो आर फेज में 100 एम्पियर का करंट ड्रॉ कर रही है। अब हम लोग ये कह रहे हैं कि plus minus ten percent of hundred ampere ये आपके Motor में अलाउड होगा, उतना अनबैलेंस कंडीशन से आपके Motor को कोई हार्म नहीं होने वाला है। तो आर फेज में अगर 100 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है तो 100 एम्पियर का 10% आप निकाल लीजिए। 100 एम्पियर का 10% होता है 10 एम्पियर। इसका मतलब ये है कि प्लस माइनस टेन एम्पियर का अगर डिफरेंस आता है तीनों फेज में तो उससे आपके Motor को कोई हार्म नहीं होने वाला है, Motor का जो वाइंडिंग इंसुलेशन है उसको कोई हार्म नहीं होने वाला है। आर फेज में अगर 100 एम्पियर का करंट है, वाई फेज में अगर 90 एम्पियर्स का करंट आपको मिलता है और बी फेज में 90 एम्पियर से 100 एम्पियर के बीच का कोई भी करंट आपको मिलता है तो वो आपके Motor के लिए परमिसिबल लिमिट होगी। वैसे ही प्लस टेन एम्पियर भी आप पकड़ के चल सकते हैं कि आर फेज में अगर 100 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, वाई फेज में अगर 110 एम्पियर है और बी फेज में 100 से 110 के बीच की कोई भी रेंज है तो इसको भी हम लोग बैलेंस कंडीशन ही मानेंगे। पर प्लस माइनस टेन परसेंट से ज़्यादा अगर अनबैलेंस कंडीशन आपके Motor में होती है तो वहाँ इसको प्योर अनबैलेंस कंडीशन मानी जाएगी और फिर Unbalance Current से रिलेटेड जो भी चीज़ें आपको चेक करनी पड़ती है वो सब आपको चेक करनी पड़ेगी। अदरवाइज आपके Motor में Abnormal heating होने लगेगी। अगर आपने अनबैलेंस का प्रोटेक्शन लिया है तो MotorTrip हो जाएगी, अदरवाइज आपके Motor का जो वाइंडिंग इंसुलेशन है वो बहुत तेज़ी से डिटोरिएट होगा। इसलिए जब भी आप Motor का तीनों फेज का करंट चेक करें तो प्लस माइनस टेन परसेंट इस वैल्यू को ध्यान में रखिए कि प्लस माइनस टेन परसेंट आपकी परमिसिबल लिमिट है। इस रेंज में अगर Unbalance Current फ्लो हो रहा है तो आपको कोई भी चीज़ चेक करने की ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है। तो दोस्तों ये बहुत अच्छा सवाल था। अनबैलेंस की कंडीशन हम लोग अक्सर Motor में फेस करते हैं, पर कितना percent of unbalance current permissible होता है एक Motor ऑपरेशन के लिए ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो channel को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर Motor में Unbalance Current फ्लो होता है तो कौन-कौन सी चीज़ें चेक करनी चाहिए ये अगर आप जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, इस पर एक वीडियो हम लोग अलग से बना देंगे। मैं आपसे मिलता हूं कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.